Hello friends, welcome back to Studykar. तो आज है 15 मार्च और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 15 मार्च से रिलेटेड करंट अफेयर्स को। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको आप एंड तक देखें। एंड में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभाकर और एक बार फिर से स्वागत है आपका Studykar पर। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है करंट अफेयर्स का। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ध्यान से सुनिएगा इसको। हाल ही में किस देश ने स्विट्जरलैंड के बाद बुर्का पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो यह देश है कौन? श्रीलंका। फ्रेंड्स, बात करते हैं इसके डिटेल की। तो हाल ही में स्विट्जरलैंड के बाद श्रीलंका ने बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है। तो ये श्रीलंका की जो गवर्नमेंट है उसने यह फैसला लिया है कि बुर्का पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। इसके पहले जो स्विट्जरलैंड है, स्विट्जरलैंड में भी बुर्का के प्रतिबंध पर के पक्ष में मतदान हुआ और उसमें वहाँ के लोगों ने बुर्का पर बैन करने की बात कही थी। फ्रेंड्स, इसके बाद हम देखते हैं कि इसके साथ ही श्रीलंका में 1000 से ज़्यादा इस्लामिक स्कूलों को बंद करने की भी तैयारी की जा रही है। यहाँ पर बात आई है श्रीलंका की, तो राजधानी क्या है? श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। फ्रेंड्स, हम सभी लोग सुनते थे कि कोलंबो है इसकी राजधानी, तो पहले कोलंबो हुआ करती थी, लेकिन अब क्या है, क्या नाम है उस राजधानी का? श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। फ्रेंड्स, यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? गोतबाया राजपक्षे। ठीक है, गोतबाया राजपक्षे। और प्राइम मिनिस्टर कौन है? महिंदा राज राजपक्षे, जिनकी आप इमेज देख सकते हैं, ये हैं महिंदा राजपक्षे। इसके पहले ये श्रीलंका के प्रेसिडेंट हुआ करते थे, बाद में ये अब क्या बन गए हैं? प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी जानकारी श्रीलंका के बारे में। अब हम देख लेते हैं कि जो मन्नार की खाड़ी है वो किन दो देशों के बीच है। तो आ, मन्नार की खाड़ी मतलब भारत और श्रीलंका के बीच में है। इसके अलावा जो पाक जल संधि है वो किन दो देशों के बीच में है? तो ये पाक जल संधि भारत और श्रीलंका के बीच में है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में कितने देशों को स्वदेश निर्मित पाँच करोड़ छियासी लाख कोविड टीकों की आपूर्ति की है? तो भारत ने कितने देशों को स्वदेशी निर्मित पाँच करोड़ छियासी लाख कोविड टीकों की आपूर्ति की है? तो आंसर इसका इकहत्तर। फ्रेंड्स, ये बहुत बड़ा अमाउंट है। हमने लगभग इकहत्तर देशों को अपने देश में बनी हुई जो कोविड वैक्सीन है उसको दिया है। ठीक है, और कितनी वैक्सीन हमने लगभग इकहत्तर देशों को दी है? पाँच करोड़ छियासी लाख। फ्रेंड्स, इसकी डिटेल हम देख लेते हैं।
भारत ने अब तक करीब इकहत्तर देशों को स्वदेश में निर्मित पाँच करोड़ छियासी लाख टीकों की पूर्ति की है। इनमें से सैंतीस देश ऐसे हैं जिनमें सहायता के स्वरूप, मतलब सहायता की दृष्टि से हमने इक्यासी लाख टीके निःशुल्क उपलब्ध कराए हैं। फ्रेंड्स, ये भी बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हमने इक्यासी लाख जो टीके हैं वो फ्री में सहायता दी है। मतलब जो छोटे देश हैं और जो इसको मतलब इस वैक्सीन का खर्चा नहीं उठा सकते हैं, तो ऐसे देशों को हमने निःशुल्क उपलब्ध कराया है। फ्रेंड्स, भारत ने एक अभियान और चलाया, एक पहल और की, जिसको कहा गया वैक्सीन मैत्री पहल। क्या कहा गया? वैक्सीन मैत्री पहल, जिसके तहत हमने Bangladesh, Myanmar, Nepal, Bhutan, Maldives, Mauritius, Sri Lanka, Seychelles, Bahrain, Oman और अफगानिस्तान, इन देशों को भी हमने निःशुल्क टीका उपलब्ध कराए हैं कोविड नाइन्टीन के। बात करते हैं कि भारत में कौन-कौन सी दो वैक्सीन बनी है, तो कोवैक्सीन बनी है, भारत बायोटेक ने बनाया है इसको, और कोविशील्ड बनी है जिसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाया है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे कि किस वैक्सीन को किसने बनाया है। तो कोवैक्सीन को बनाया है भारत बायोटेक ने और कोविशील्ड को बनाया है किसने? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके लगभग जितने भी एग्जाम आएंगे आने वाले समय में उन सब में पूछा जाएगा, तो इस क्वेश्चन में आप स्टार लगा दें, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी को किस टीम ने जीता है? तो आंसर है इसका मुंबई। ठीक है, इसकी डिटेल देख लेते हैं। हाल ही में मुंबई और यूपी के बीच में, मतलब उत्तर प्रदेश के बीच में फाइनल मुकाबला हुआ कहाँ? दिल्ली में। और किस स्टेडियम में हुआ थोड़ा ये भी सुन लेते हैं। अरुण जेटली स्टेडियम। कौन सा stadium? Arun Jaitley stadium. Friends, Arun Jaitley stadium आ, किसका आ, नया नाम है? तो फिरोज शाह कोटला मैदान जो कि दिल्ली में है, उसका नया नाम क्या है? अरुण जेटली, अरुण जेटली स्टेडियम। तो अरुण जेटली स्टेडियम में ही हुआ है यह मैच मुंबई और उत्तर प्रदेश के बीच में। ठीक है, तो इसको किसने जीता है? मुंबई की टीम ने जीता है। कितने रन से जीत, आ, कितने अंतर से जीता है? छह विकेट से हराया है उत्तर प्रदेश को मुंबई ने। इसके साथ ही मुंबई की टीम तमिलनाडु के बाद संयुक्त रूप से टूर्नामेंट के इतिहास में सबसे सफल टीम बन गई है। तमिलनाडु ने पांच बार टूर्नामेंट जीता है, मतलब विजय हजारे ट्रॉफी को पांच बार किसने जीता है? तमिलनाडु ने जीता है। और चार-चार बार विजय हजारे ट्रॉफी को मुंबई की टीम और कर्नाटक की टीम ने जीता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ी सी बात हम समझ लेते हैं। पांच बार जीता है किसने? तमिलनाडु ने। ठीक है, और चार बार जीता है कर्नाटक ने, और चार बार ही जीता है किसने? मुंबई ने। ठीक है, विजय हजारे ट्रॉफी की बात करते हैं तो इसकी शुरुआत हुई थी दो हज़ार तीन, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन से हुई थी। ठीक है, यह सीमित ओवरों का एक टूर्नामेंट है। यह जो ट्रॉफी है यह भारतीय क्रिकेटर विजय हजारे के नाम पर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय 5G technology पर ऑनलाइन सर्टिफिकेट कोर्स शुरू किया है? तो आंसर है इसका दूरसंचार विभाग। दूरसंचार विभाग ने 5G technology पर ऑनलाइन सर्टिफिकेट कोर्स को शुरू किया है। यह 12 सप्ताह का कोर्स होगा, ठीक है। इसमें प्रतिभागी 5G तकनीकी सीखने का मौका मिलेगा। जो प्रतिभागी होंगे, ठीक है, जो भी इसमें भाग लेगा उसे 5G की जो टेक्नोलॉजी है उसको सीखने का मौका मिलेगा। बात करते हैं कि वर्तमान में संचार मंत्री कौन है, तो रविशंकर प्रसाद है। रविशंकर प्रसाद बिहार से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक दल रालोसपा के अध्यक्ष कौन हैं जिन्होंने अपनी पार्टी का जनता दल यूनाइटेड में विलय कर दिया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर है इसका उपेंद्र कुशवाहा, ठीक है। इसे आर एल एस पी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं। और रालो, रालो सपा को हम क्या कहते हैं, आर एल एस पी, ठीक है। यह पार्टी है और इस पार्टी का हाल ही में विलय हो गया है अभी किसके साथ, जे डी यू के साथ, यानी जनता दल यूनाइटेड के साथ। तो हमें आर एल एस पी के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है अभी, उपेंद्र कुशवाहा है, तो उन्होंने यह निर्णय लिया है, ठीक है। बिहार के पूर्व पूर्व बिहार में पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं और राष्ट्रीय लोक क्षमता पार्टी यानी आर एल एस पी के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने अपनी पार्टी का जो विलय है वो सत्ताधारी दल यूनाइटेड, जनता दल यूनाइटेड में कर दिया है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही बड़ा फैसला लिया है। अब ये फैसला लिया क्यों है तो ये हम जान लेते हैं। अभी हाल ही में बिहार में चुनाव हुए हैं और बिहार के चुनाव में जो उपेंद्र कुशवाहा की जो पार्टी थी आर एल एस पी, इसका प्रदर्शन सबसे कमज़ोर रहा। मतलब ये 243 सीटों पर लड़ी और उनमें से एक भी सीट नहीं जीत पाई। तो ये प्रदर्शन था इनका, ठीक है। इसके बाद हुआ क्या कि इनकी पार्टी की जो नैया थी वो डगमगाने लगी, तो इन्होंने सोचा कि अब तो भैया किनारे पर बैठना ही पड़ेगा। तो इन्होंने क्या काम किया है कि जनता दल यूनाइटेड में अपना, अपनी पूरी पार्टी का विलय कर लिया है। लेकिन इसके पहले, विलय करने के पहले इनके जो मुख्य पदाधिकारी थे वो बिहार की ही पार्टी आरजेडी के साथ मिल गए हैं, ठीक है। बचे थे कौन, उपेंद्र कुशवाहा जी, तो उन्होंने जाकर के जेडीयू के साथ अपना हाथ मिला लिया है। पहले, इसके पहले भी ये जेडीयू में ही थे। फ्रेंड्स, जेडीयू की बात करते हैं तो जनता दल यूनाइटेड के वर्तमान में अध्यक्ष हैं रामचंद्र प्रसाद सिंह। कौन है? रामचंद्र प्रसाद सिंह। हाल ही में ये निर्णय लिया गया था कि जो नीतीश कुमार हैं उन्होंने अपना जो राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो पद है वो किसे दिया था? रामचंद्र प्रसाद सिंह को।
अब बात करते हैं कि जनता दल यूनाइटेड है, इसके संस्थापक कौन है? तो जॉर्ज फर्नांडिस, नीतीश कुमार और शरद यादव। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 30 अक्टूबर 2003 को। 30 अक्टूबर 2003 को इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान की बात करते हैं कि वर्तमान में भारत में कितनी राष्ट्रीय पार्टियां हैं, तो यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान देने वाली बात होगी कि आठ राष्ट्रीय पार्टियां हैं। कितनी राष्ट्रीय पार्टियां हैं? आठ राष्ट्रीय पार्टियां हैं। कौन कौन सी? Trinamool Congress, Bahujan Samaj party, Bharatiya Janata party, communist party of India, communist party of India Marxist और इंडियन नेशनल कांग्रेस और नेशनल पीपुल्स पार्टी और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी। फ्रेंड्स, अब हमें ये ध्यान देना है यहाँ पर कि सबसे लास्ट की जो ऐसी कौन सी पार्टी है जो सबसे लास्ट में राष्ट्रीय पार्टी बनी है, मतलब अभी लास्ट में बनी है, तो उसका नाम है नेशनल पीपल्स पार्टी, जिसे हम एनपीपी कहते हैं। क्या कहते हैं? एनपीपी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरा राशन मोबाइल ऐप को कितनी भाषाओं में लॉन्च किया गया है? इसके पहले हम एक अपील करना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और भैया वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो मेरा राशन मोबाइल ऐप को कितनी भाषाओं में लॉन्च किया गया है? तो आंसर है इसका चौदह भाषाओं में लॉन्च किया गया है। इसका हम पूरा डिटेल देख लेते हैं। भारत सरकार ने 12 मार्च 2021 को देश में मेरा राशन मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? मेरा राशन मोबाइल ऐप। ठीक है, यह ऐप किसके अंतर्गत किया गया है? One nation one ration card के लिए किया गया है। और कितनी भाषाओं में किया गया है? चौदह भाषाओं में किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी भारत सरकार की एक स्कीम चल रही है जिसमें जिसको क्या कहते हैं, one nation one ration card. One nation one ration card क्या है कि एक व्यक्ति के पास अगर एक राशन कार्ड है तो वो कहीं से भी जो उसे राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत राशन उचित मूल्य की दुकान में जो राशन दिया जाता है उसको वो कहीं भी खरीद सकता है। मतलब अगर उस एक व्यक्ति के पास राशन कार्ड है तो वो अपना राशन कहीं भी ले सकता है। मान लिया मध्य प्रदेश में कोई एक व्यक्ति है, ठीक है, वो एक ज़िले से दूसरे ज़िले चला जाता है, ठीक है, मतलब तो क्या क्या होगा कि अगर वो व्यक्ति एक ज़िले से दूसरे ज़िले जाता है तो उसे क्या काम करना पड़ेगा कि अपना राशन वहाँ जिस ज़िले में वो रह रहा है वर्तमान में, वहाँ के पास की जो उचित मूल्य की दुकान होगी वहाँ पर जाकर के अपने राशन कार्ड से वो राशन खरीद सकता है, ले सकता है। ठीक है, अब इस मोबाइल ऐप को किसके साथ इन्होंने बनवाया है सरकार ने? राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र, जिसे हम एनआईसी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का विदेशी मुद्रा भंडार कितने अरब डॉलर तक पहुँच गया है? तो आंसर होगा इसका पाँच सौ अस्सी दशमलव दो नौ नौ अरब डॉलर पहुँच गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करते हैं कि जो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार है उसमें 4.255 मिलियन डॉलर की कमी हुई और इसके साथ ही भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो हो गया पाँच सौ अस्सी दशमलव दो नौ नौ अरब डॉलर। ठीक है, कमी हुई फिर भी हमारा जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो कितना है, पाँच सौ अस्सी दशमलव दो नौ नौ अरब डॉलर। विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा का भंडार चीन के पास है और भारत इसमें पाँचवें स्थान पर है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके भी इसमें होगी और करंट की भी न्यूज होगी। हाल ही में 14 मार्च 2021 को भारत की किस फिल्म को रिलीज हुए 90 वर्ष हुए हैं? तो फ्रेंड्स, ये है आलम आरा। आपको पता है कि पहली बोलती फिल्म कौन थी? आलम आरा। और इसको रिलीज हुए 14 मार्च 2021 को 90 साल हो गए। मतलब 14 मार्च 1931 को ये फिल्म रिलीज हुई थी और 14 मार्च 2021 को इसके कितने साल हो गए हैं? 90 साल हो गए हैं। फ्रेंड्स, 124 मिनट की यह फिल्म है और इसे इंपीरियल मूवीटॉन नाम की प्रोडक्शन कंपनी ने प्रोड्यूस किया था। तो ये भी आप याद रखेंगे किसने प्रोड्यूस किया था, इंपीरियल मूवीटॉन नाम की जो प्रोडक्शन कंपनी थी उसने प्रोड्यूस किया था। इस फिल्म में 7 गाने थे। इसमें फिल्म का जो प्रसिद्ध गाना था दे दे खुदा के नाम पे, भारतीय सिनेमा का पहला सॉन्ग माना जाता है। भारतीय सिनेमा का पहला सॉन्ग यही है, दे दे खुदा के नाम पर, ठीक है, जिसे किसने गाया था? वजीर मोहम्मद खान ने। किसने गाया था? वजीर मोहम्मद खान ने। फ्रेंड्स, बात करते हैं अब क्वेश्चन ऑफ द डे की। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। इसरो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इसरो की स्थापना आपको बताना है किस वर्ष हुई थी, 1950, उन्नीस सौ उनहत्तर, 1970 या 1981। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कल के उत्तर की। तो कल का उत्तर है वो है मिताली राज। यहाँ पर हम देख लेते हैं मिताली राज ने क्या काम किया है कि उन्होंने अपने क्रिकेट कैरियर में दस हज़ार रन पूरे कर लिए हैं। ठीक है, कितने हज़ार रन पूरे कर लिए हैं? दस हज़ार रन पूरे कर लिए हैं। और दस हज़ार रन पूरे करने वाली वह दुनिया की दूसरी और भारत की पहली महिला क्रिकेटर बनी है। तो फ्रेंड्स, आपको ये करंट अफेयर्स कैसा लगा ये बताएँ आप हमें कमेंट बॉक्स में। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद।
फ्रेंड्स, Unacademy प्रेजेंट करता है आपको MPPSC Vyapam क्रैक करने का एक मौका देता है। फ्रेंड्स, इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है Unacademy. सब्सक्राइब कीजिए Unacademy को, यहाँ पर आपको मिलेगा फ्री टेस्ट सीरीज और साथ ही साथ Unacademy प्रेजेंट करता है चैंपियनशिप MPPSC प्रीलिम्स 2020। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट मिलेंगे और जिसका एनालिसिस उसके नेक्स्ट डे होगा MP के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। और फ्रेंड्स याद रखिए, यदि आप टॉप 3 रैंक पर आते हैं तो आपको फ्री वन मंथ का प्लस सब्सक्रिप्शन मिलेगा। फ्रेंड्स, टाइम को नोट कर लें और डेट को नोट कर लें। तो आपका एग्जाम टाइम होगा 10 A M to 12 P M और एनालिसिस इसका नेक्स्ट डे होगा। तो फ्रेंड्स, MPPSC प्रीलिम्स का पहला टेस्ट 6 फरवरी को है, फिर 13 फरवरी को है, फिर 20 फरवरी को है और फिर 27 फेब को है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बता दूं, यदि आप MP पुलिस और MP SI की तैयारी कर रहे हैं तो मौका मत जाने दीजिए, अभी ज्वाइन कीजिए Unacademy को। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको फ्री मॉक टेस्ट देने का मौका मिलेगा और उसका एनालिसिस नेक्स्ट डे होगा। और यदि आप टॉप 3 रैंक में आते हैं तो आपको फ्री 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। एग्जाम टाइम को ध्यान दें, यदि आप MP पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो एग्जाम टाइम है 10 A M to 12 P M और उसी दिन डाउट सेशन क्लियर किए जाएंगे 5 P M to 7 P M। और टेस्ट का डेट क्या है, 26 फेब, 27 फेब और 28 फेब। यदि आप MP SI की तैयारी कर रहे हैं तो 13 फेब से आपके टेस्ट शुरू होंगे और सेकंड है 20 फेब और फिर है 27 फेब को। फ्रेंड्स, यदि आप Unacademy के प्लस फीचर्स को ज्वाइन करते हैं तो यहाँ मौका मिलेगा आपको फेवरेट एजुकेटर से पढ़ने का मौका, complete exam preparation, doubt clearing session के साथ। फ्रेंड्स, यह फ्री क्लास और प्लस क्लास में अंतर है, इस अंतर को भी समझ लेते हैं। यदि आप फ्री क्लास ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपको लिमिटेड सिलेबस कवरेज मिलता है और कंप्लीट सिलेबस आपको प्लस कोर्स पे मिलेगा। और फ्रेंड्स, यदि आप फ्री क्लास को ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलेगा लिमिटेड प्रैक्टिस टेस्ट, लेकिन यदि आप प्लस ज्वाइन करते हैं तो unlimited practice test, unlimited PDF notes and regular doubt clearing session. पर ध्यान रहे, 10% का डिस्काउंट तो लेना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब नाउ, कोड यूज कीजिए राजा नंबर 1, यहाँ पे डॉट का आपको इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूं कुछ जो बैच कोर्स हम लाए हैं वो है, पहला है एविचर्स बैच। तो एवियर्स बैच जो है MPPSC प्रीलिम्स 2020 जो क्लियर करना चाहते हैं एमसीक्यू के माध्यम से प्योरली हिंदी मीडियम, 18 फरवरी से बैच शुरू हो गया है। Use code RAJA number 1, 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा। यदि आप इंग्लिश मीडियम का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो 18 फरवरी से यह बैच शुरू हुआ है और राजा नंबर 1 कोड यूज करके MP के टॉप फैकल्टी से पढ़ने का मौका पा सकते हैं। यदि आपका ड्रीम है MPPSC 2022 में क्लियर करने का तो आप ज्वाइन कीजिए फाउंडेशन बैच, जो 10 मंथ्स का बैच होगा, स्टार्ट हो रहा है 19 फरवरी से और कोड यूज कीजिए राजा नंबर 1। तो फ्रेंड्स, मौका हाथ से जाने मत दीजिए क्योंकि हम अपने डिस्काउंट को कम करने वाले हैं। अभी आपको डिस्काउंट 10% से अगले महीने 5% डिस्काउंट मिलेगा। तो ये मौका हाथ से न जाने पाए क्योंकि हम 1 मार्च 2021 से अपने डिस्काउंट को कम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, 10% डिस्काउंट के लिए कुछ ही दिन बचे हैं। Use code RAJA number 1, subscribe today. Thanks for watching.